स्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत है अगर किसी इंसान का खुद पर विश्वास है तो वो पत्थर को भी पिगला सकता है तो क्या दोस्तों एक कमजोड छात्र बोर्ट पर इच्छा में 90% नहीं ला सकता बिलकुल ना सकता है, अगर वो खुद से ठान ले, खुद पर विश्वास जता ले कि मुझे आने वाले बोर्ट इच्जाम में 90% लाना है, मुझे कुछ कड़के दिखाना है इस एक्जाम में, जो लोग मुझे कमजोड समझते हैं, उन सब के मुँपे तमाचा मारना है मुझे, आप कुछ कड़के दिखाना है मुझे, अगर यह समें ठान ले, अगर यह सारी चीजे तो निश्चित आने वाले एक्जाम में टॉप करेगा लेकिन सबसे बड़ा सवाल, यह होगा कैसे, तो देखिए, सबसे पहली चीज, आप खुद को कमजोड समझना बंद कीजिए कौन कहता है कि आप कमजोड है, अगर आपको सो लोगों के भीर में खरा कर दिया जाए, तो कोई नहीं कहेगा कि आप कमजोड है आप इसने यह खुद से ठान लिया है, खुद में सोच लिया है कि मैं कमजोड हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता एक्जाम में, सिर्फ मैं पासिंग मार्क्स ला सकता हूँ यह आपकी mentality यह आपकी सोच है दोस्तो, आप बहुत कुछ कर सकते हो दोस्तो आप सबसे पहले इस चीज को अपने दिमाग से निकाले कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, आप बहुत कुछ कर सकते हो, जो आप कर सकते हो, वो सायद कोई नहीं कर सकता दोस्तो इसके सबसे पहले अपने mind को positive कीजिए, refresh कीजिए और charge up रहे कि मैं कुछ कर सकता हूँ अब देखिए दूसरी चीज, ये तो हो गई आपको कि आपको confidence दिलाने वाले, अब main बात आती है कि आपको पढ़ना कैसे है, तो देखिए सबसे पहली चीज, किसी भी exam में top करने का सबसे बड़ा formula है रोज पढ़ाई करना दोस्तो, चाहे वो topper हो, mediocre हो, या एक कमजोड च अगर वो रोज पढ़ाई करेगा दोस्तो, अगर वो रोज खुद पर काम करेगा तो उसमें improvement दिखेगे ही दिखेगी दोस्तो, इसलिए आपको रोज पढ़ाई करना है, भले कम पढ़ाई करनी है, चार घंटे ही पढ़ने है, तीन घंटे ही पढ़ने है, लेकिन रोज तो आप रोज आज से पढ़ाई करो अगली बात आपको एक अच्छा time table बनाना है छोटा time table बनाना है लेकिन effective time table बनाना है क्योंकि देखिए time table के होने से क्या होगा कि आपकी पढ़ाई एक तरह रिदम में रहेगी आपको पता रहेगा कि मुझे इस time में ये subject पढ़ना है तो आप छोटे छोटे गोल लेकर के चलो कि मुझे एक सब्ता में इतने chapter complete करने एक सब्ता week में इतने topic complete करने है तो आपके पढ़ाई में इंट्रेस्ट बनी रहेगी आपको लगेगा कि मुझे यार एक week में इतना complete करना है तो मैं किसी तरह से पढ़ने बैठ हो गया आप प्रक करना है क्योंकि दोस्तों यह एक एक ऐसी बुक है जो आपको एक्जाम में सक्सेस दिला सकती है मैं यह बार-बार कह रहा हूँ फिर से आज कह रहा हूं कि एक भी कोश्चन नहीं आने वाला बोड एक्जाम में आप चाहें पिछले पांक साल के पेपर उठा करके देखना ए अगली चीज़ और सबसे इंपोर्टेंट चीज़ दोस्तों टाइम टुटाइम रिविजन करना दोस्तों इन चीज़ों इस चीज़ में बहुत ज्यादा लैक करते हैं इस्ट्वेंट दोस्तों कि उनमें रिविजन करने ही दिखती है दोस्तों इसलिए क्या करना है आपको कि आपको time to time revision करना है revision सबसे बरा मूल मंत्र exam में success करने का दोस्तो जो students time to time पढ़ी वी चीजों के revision करते हैं उनकी एक्जाम में success औरूट की बहुत जादा होती है इसलिए आपको time to time revision जरूर करना है तो जो भी और देखे revision करने का फाइदा आपको exam time में बहुत ज़्यादा दिखने को मिलेगा उसमें आप पर board का pressure नहीं रहेगा आपको लगेगा कि यार मैंने सारी चीज़ा पढ़ी रखिए बस आप उसमक्त page पलटोगे इसलिए आपको इस वक्त भी revision जैसे जैसे आप पढ़ते जो आगे आपको revision start करते चलना है दोस्तो अगर आप इन सब चीजों का खयाल रखते हो तो आप आने वाले board exam में बहुत अच्छा कर सकते हो आपको आने वाले exam में board अच्छा करने से कोई भी नहीं रोक सकता दोस्तो तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like जरूर कर देना और चैनल को please subscribe कर ले और bell icon को जरूर प्रेस कर लेना ताकि जब भी अमारी कोई अगली वीडियो आए तो उसका notification आपको जल से जल मिले